कैसा लगेगा अगर आप इस चैनल से पचासों हज़ार रुपये से ज़्यादा आप कमा चुके हो, अब वो चैनल आपका with in half an hour में हैक हो जाए किसी कारणवश, तो आपको कैसा लगेगा? कुछ ऐसा ही इंसिडेंट मेरे साथ हुआ दोस्त। अप्रॉक्सीमेट सात बजे का टाइम हो रहा था और मैं अपना काम कर रहा था क्योंकि मुझे वापस घर भी आना था, और उस टाइम में मेरा YouTube channel hack हुआ। ये जो बंदा था दोस्तों हैक करने वाला, वो आपका नेपाल का था। खैर कोई बात नहीं, हैक किया तो वापस मैं रिकवर कर लिया हूँ, लेकिन क्या क्या हुआ आज के इस वीडियो में बताता हूँ। हुआ क्या दोस्तों, कल सात बजे एक नोटिफिकेशन आया मेरे मोबाइल में कि someone trying to log in your account. तो भाई उस समय मैं मज़े में, में एंजॉय लेता रहा क्योंकि उतना ज़्यादा सीरियस नहीं हुआ। चलो ठीक है, लॉगिन करना चाह रहा है करो, क्या फ़र्क पड़ता है मुझे, क्योंकि ऐसा तो मुझे था कि डुअल ऑथेंटिकेशन लगा हुआ है तो कहाँ से कोई हैक कर सकता है, लॉगिन करना भी चाहे तो लॉगिन नहीं होगा, कुछ ऐसा मेरे माइंडसेट चल रहा था। तो अब पता नहीं वो किस तरीके से मेरा जो नंबर था वो बाईपास किया, और वो बाईपास भी किया ये हम मुझे समझ में नहीं आ रहा है। हुआ क्या कि वो सिस्टम में लॉगिन नहीं किया था और किस तरीके से वो वापस रिकवरी ईमेल सब चेंज कर रहा था, मैं आपको बताता हूँ पूरा बात हुआ क्या। आ, उसके बाद एक नोटिफिकेशन आया someone trying to log in your account. उसके बाद सेकंड मैसेज आया कि your recovery email is changed, ठीक है। और रिकवरी ईमेल कुछ ऐसा ही था अटर पटर। उसके बाद नोटिफिकेशन फिर पंद्रह से बीस सेकंड बाद आता है your password change. फिर उसके बाद जब आप उतना देर में एक्शन लेते हो, क्योंकि काम ऑलरेडी चल रहा होता है, उस बीच में तुरंत एक्शन लेना मतलब उस कुछ ऐसा ही था, तो तुरंत एक्शन लिया, देखो क्या हो रहा है, तो फटाफट मोबाइल में लॉगिन करने चाहा तो उसमें लॉग आउट कर दिया था मेरा मोबाइल से, और लॉग आउट तो किया था क्योंकि साइन इन का ऑप्शन आ रहा था कि साइन इन आपको वापस करना पड़ेगा, और साइन इन करने गया तो पासवर्ड तो ऑलरेडी चेंज था, रिकवरी ईमेल चेंज था, मोबाइल नंबर तक चेंज कर दिया था। ये सारा कुछ चेंज करने के बाद कि कोई ऑप्शन ही बचता है कि आप वापस रिकवर कर सको, क्योंकि एक गूगल कोड आता है और ऑथेंटिकेशन कोड आता है, ये सब कोड आपका दो ऑप्शन और बचा हुआ था, जिसका कि मैंने एक हेल्प लिया गूगल कोड के मदद से, जो भी आता है चैलेंज कोड जो भी है, तो वो कोड का ऑप्शन आता है क्योंकि एट डिजिट का वो कोड रहता है, उससे मैं वापस इंटर किया। और क्योंकि मेरा सारा कुछ चेंज हो चुका था, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस सब कुछ चेंज हो चुका था, और जैसा कि आप देख रहे हैं ईमेल एड्रेस ये डाल दिया था। अब पता नहीं ये ईमेल कौन सा है, ये भी मुझे समझ में नहीं आया। ये चैनल हैक हुआ और हैक होने के बाद वो क्या किया कि ईमेल एड्रेस जो है, रिकवरी ईमेल एड्रेस, वो अपना डाल दिया, मेरा वहाँ से प्रॉपरली हटा दिया। लेकिन एक गलती कर दिया लड़का कि मोबाइल नंबर मेरा रिमूव नहीं किया, वो अपना ऐड किया लेकिन मेरा रिमूव नहीं किया। तो जब मैं फॉरगेट पासवर्ड किया तो उस समय एक ऐसा ऑप्शन आ रहा था कि नंबर उसका आ रहा था, लेकिन उसके बाद भी मैं बहुत कोशिश करता रहा तो मेरे में भी एक ऑप्शन आया कि आप, मैं अपने में भी ओटीपी मांग सकता हूँ। तो ओटीपी लिया अपने मोबाइल में, और क्योंकि ट्रस्टेड डिवाइस तो मेरा था मोबाइल, और ट्रस्टेड डिवाइस तो उसका था नहीं, तो ऑलरेडी ऑब्वियसली है दोस्तों यहाँ पे लॉगिन करने का प्रायोरिटी मेरे में सिस्टम देगा। तो कुछ इसी तरीके से मैं वापस रिकवर किया। तो वो अप्रॉक्सीमेट बात करूँ तो हाफ एन आवर वो कंटिन्यू मेरा अकाउंट को हैक करता रहा। अब मैं वापस रिकवर करता रहा, मैं फॉरगेट पासवर्ड करके एंटर करता था, अपने जीमेल में लॉगिन करता था, वो वहाँ से तुरंत रिमूव कर देता था। और रिमूव करने के बाद तो वो लॉग आउट हो जाता है ना, फिर से आप वापस लॉगिन कीजिए तब तक में पता चलेगा पासवर्ड चेंज है, और कुछ देर और वेट कीजिए तो पता चलेगा कि आपका मोबाइल नंबर फिर वापस हटा दिया है। तो कुछ इस तरीके से कंडीशन होता रहा approx half hour and half hour से भी ज़्यादा। तो कोई नहीं, आ, मैं कोशिश करता रहा। अब मुझे जी जान लगा दिया था, पूरा पसीना से भीग गया था, डर से हालत ख़राब था। पहली बार बहुत दिन के बाद ऐसा लगा कि उस समय ऐसा फीलिंग हो रहा था किसी तरह बच जाए मेरा चैनल, क्योंकि उस चैनल से मैं काफ़ी ज़्यादा अर्निंग कर रहा हूँ। आई मीन कि बहुत ज़्यादा भी नहीं बोल सकता हूँ, लेकिन अर्निंग हो रहा है और एक उम्मीद है कि आगे बहुत अच्छा होगा। और इतना मेहनत, अप्रॉक्सीमेट बात करूँ तो वन ईयर मेहनत किया हूँ कंटिन्यू, और कंटिन्यू एक साल के मेहनत के बाद आप इतना इतना कमाते हो, उसके बाद आपका चैनल अप्रो मतलब आपका चैनल बूस्ट होना स्टार्ट हो रहा है और अकाउंट हैक हो जाए तो होप नहीं हो पाता है दोबारा कि आप चैनल वापस खड़ा करो। मैं सोच लिया था उस समय कि अकाउंट ये हैक हो जाएगा तो एक फ्रेश चैनल बनाऊंगा जिस पे कि प्रॉपर वे में वीडियो डालूंगा, क्योंकि इसके इस चैनल पे तो काफ़ी ऐसे ऐसे वीडियो जो कि फालतू है, आई मीन कि बहुत ज़्यादा घटिया क्वालिटी है एवरीथिंग, क्योंकि स्टार्टिंग था मेरा चैनल का। लेकिन उस समय ऐसा सोच रहा था कि एक नया चैनल बनाऊंगा, लेकिन इतना था कि पुराना जो इतना मेहनत किया हूँ उसका क्या क्या रिजल्ट ज़ीरो हो जाएगा। मैं अभी तक ऐसा सोच रहा हूँ कि YouTube as a part time कर रहा हूँ, और आप लोग को भी ऐसा सलाह देता हूँ कि एज ए पार्ट टाइम करो, जो आपका कैरियर है उस पर फोकस करो। जब इससे ज़्यादा अर्निंग होने लगे तो उम्मीद करो कि यूट्यूब बेस्ट है। तो कुछ इसी तरीके से दोस्तों मेरा जो चैनल हैक हुआ, हैक होने के बाद अब वो नेपाल का जो लड़का था काफ़ी ज़्यादा दिमाग लड़ाया, मतलब बहुत तरीक़ा से वो मेरा रिमूव कर दिया था। लेकिन एक जो टेक्निकल व्यक्ति होते हैं, मतलब कि उसको हर एक पता होता है कि दोस्तों कि आप एक जीमेल को लॉगिन करने के लिए कम से कम पाँच से छः तरीका होता है। सिर्फ ऐसा नहीं है कि आईडी पासवर्ड डाल के भी आप लॉगिन कर सकते हैं, बहुत तरीका होता है। तो वो सारा तरीका मैं अपना रहा था जो कि हो सकता था पॉसिबिलिटी।
जो जो पॉसिबल था दोस्तों मैं सारा पॉसिबल वर्क कर रहा था। तो एक ऑप्शन मिला जिससे कि मैं लॉगिन किया और तुरंत मैं पासवर्ड चेंज किया। उसका अकाउंट रिमूव करना चाह रहा था कि उसके लैपटॉप में जो लॉगिन है उसे मैं रिमूव कर दूँ, लेकिन मेरे को ऑप्शन नहीं मिला कि वहाँ से मैं रिमूव कर सकूँ, क्योंकि ऑप्शन ही नहीं था उस जगह से। और वो किस तरीके से हैक किया मुझे ये बात समझ में नहीं आया। उसके डिवाइस में लॉगिन नहीं हुआ, सबसे बड़ी बात ये है। ये अभी तक मुझे समझ में नहीं आया कि वो बिना लॉगिन किए किस तरीके से वो मेरा सारा कुछ चेंज किया, रिकवरी ईमेल। मुझे ऐसा लगता है कि कुछ ऐसा बनाया होगा जिससे कि चैनल का अगर ईमेल एड्रेस पता चल जाए तो आप आराम से उसको हैक कर सकते हो। ईमेल एड्रेस और कुछ गलती किया होगा और कुछ ऐसा लिंक्स में क्लिक करके मतलब उसको एक्सेस दे दिया होगा गलती से, क्योंकि उसको हैक करने का परमिशन मिल गया। तो कुछ ऐसा ही हुआ दोस्तों मेरी लाइफ में। और सच्चाई बताऊं तो मेरे हाथ पैर पूरा कांप रहा था डर से, पूरा डर से कांप रहा था। वापस जब मैं बाइक से आ रहा था तो बाइक चलाने समय हाथ कांप रहा था, हैंडल ऐसा लग रहा था कि कैसे मुझे कोई घर लेके पहुंचा दे, बस शांति से कंबल ओढ़ लूँ और सो जाऊँ। कुछ ऐसा लग रहा था रिकवर करने के बाद, मतलब बाइक चलाने का मन नहीं कर रहा था, ऐसा हो गया था मतलब पूरा डर से, क्योंकि इतना ज़्यादा मेहनत हुआ है यूट्यूब पे। एज अ पार्ट टाइम कर रहा हूँ, बहुत लंबे टाइम से कर रहा हूँ, तो ये भी कारण रखता है जिसके कारण मैं नहीं चाहता हूँ कि मेरा ये चैनल हैक हो। आ, देखो क्या होता है आगे। और अब जो है मैं ऐसा सोच रहा हूँ कि एप्पल का कोई एक डिवाइस ले लेता हूँ, आईपैड टाइप का, जिसमें कि लॉगिन रखूँगा, उसी में एडिटिंग करूँगा, कोई भी क्रैक सॉफ्टवेयर इस्तेमाल नहीं करूँगा, उसको प्राइवेट ही रखूँगा। एक या तो दो, एक लैप, एक मोबाइल और लेना पड़ेगा, या तो लैपटॉप, जो भी है एक अलग ही डिवाइस मुझे रखना पड़ेगा यूट्यूब को लेकर के, जिससे कि एकदम सेपरेट रहे। क्योंकि बहुत ऐसा ऑप्शन होता है कि अगर इंटरनेट ऑन रहा किसी कारण बस वो, लेकिन ऐसा था कि अकाउंट हैक हुआ तो उसको मेरा जो डिटेल था, इन्फॉर्मेशन बहुत पहले मिल गया था और बहुत समय के बाद वो अकाउंट हैक किया। अब ये तो सब, ये तो अच्छी बात है कि वो रात को नहीं किया बारह एक बजे या दो बजे, अगर वो सात बजे रात को किया तो एट ए टाइम में देख लिया, या तो एक घंटा भी अगर लेट कर देता ना तो वो अकाउंट को मैं वापस रिकवर नहीं कर पाता, क्योंकि अगर वो मेरा नंबर भी रिमूव कर देता ना वहाँ से, क्योंकि दोनों नंबर वहाँ पे ऐड था, अगर एक नंबर वो रिमूव कर देता सिर्फ तो मैं रिकवर वापस नहीं कर पाता, क्योंकि ऑलरेडी जो रिकवरी ईमेल एड्रेस है वो रिमूव कर चुका था, मेरा मेरा ईमेल एड्रेस चेंज कर चुका था, बोंग बोंग नाम से यूज़र नेम रखा था मेरा, आ, सब कुछ चेंज कर रहा था। लेकिन उस रफ्तार से मैं वापस रिकवरी करने लगा तो वो एक घंटा लगभग मेरे अकाउंट को हैक करने में दिमाग लगाया। मैं वापस रिकवरी करता रहा, क्योंकि मेरे पास जो एडमिन था वो मैं था, और जितना भी एक्सेस था, मतलब जो ट्रस्टेड डिवाइस है वो मेरा मोबाइल था, जिसके कारण जो है मेरा अकाउंट बच गया।
बस इतना सही था दोस्तों। आ, बहुत ही काफ़ी ज़्यादा डरा हूँ और सोच रहा हूँ कि अब से कोशिश करूँ कि तीन दिन पर एक वीडियो में कंफर्म कर दूँ कि तीन दिन पे एक वीडियो आएगा कंटिन्यू। तो बस इतना सही बोलना चाहता हूँ दोस्तों, मेरे वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सिर्फ zero point three percent, zero point seven percent लोग उस चैनल को सब्सक्राइब किए हैं और बाकी वाच तो करते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। तो I hope करता हूँ दोस्तों कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आगे मेरा साथ दीजिएगा। तो इसी तरीके से दोस्तों इस वीडियो को समाप्त करता हूँ।